शास्त्रों के अनुसार कभी भी इनके पैर मत छुओ, हो सकते हैं पाप के भागीदार। हमारी संस्कृति के अनुसार पैर छूना अपने से बड़े लोगों जैसे माँ बाप, गुरुजन और बड़े बुजुर्ग को मान सम्मान देना होता है। जहाँ पैर छूने से व्यक्ति को इन सब का आशीर्वाद प्राप्त होता है, वहीं उसके सम्मान में वृद्धि होती है। परंतु पैर छूने के कुछ नियम हैं, जिसके अनुसार हमें कुछ लोगों के पैर नहीं छूने चाहिए। शास्त्रों के अनुसार कुंवारी कन्याओं से पैर नहीं छुआने चाहिए, इससे पाप लगता है, क्योंकि छोटी कन्याओं को देवी माता का रूप माना जाता है, इसलिए हमें छोटी कन्याओं के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए। अगर कोई पूजा पाठ कर रहा हो तो हमें उसके पैर नहीं छूने चाहिए, क्योंकि पूजा में लीन व्यक्ति या महात्मा के पैर छूना पाप है और इससे पूजा करने वाले की पूजा में भी अवरोध आता है, इसलिए पूजा पाठ में लीन व्यक्ति के पैर नहीं छूने चाहिए। कभी भी सोते हुए व्यक्ति के पैर नहीं छूने चाहिए, क्योंकि इससे सोते हुए व्यक्ति की उम्र घटती है और जो व्यक्ति स्वर्ग सिधार जाए उसकी व्यक्ति के पैर छुए जाते हैं, इसलिए सोते हुए व्यक्ति के पैर नहीं छूने चाहिए। अगर कोई व्यक्ति शमशान से लौट रहा है तो हमें उस व्यक्ति के पैर भी नहीं छूने चाहिए, क्योंकि शमशान से लौटता हुआ व्यक्ति अशुद्ध हो जाता है, ऐसे में उसके पैर छूना वर्जित है। कभी भी पंडित और भांजे से पैर नहीं छुआने चाहिए, क्योंकि पंडित और भांजे पितृ का रूप होते हैं और पितृ से कभी भी पैर नहीं छुआने चाहिए, इससे उनका अपमान होता है और पाप लगता है। हमें इन सब के पैर छूने से बचना चाहिए, नहीं तो हम पाप के भागीदार बन सकते हैं। घर से दोष को दूर करने के लिए सुबह शाम गाय के देसी घी का दीपक जरूर जलाएँ और अपने घर में सुख शांति पूर्वक रहें, जिसे नारायण भगवान और माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर सदैव बनी रहे।